हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम ग्राफ सेक्शन जो है find whether it is possible to finish all task और not from given dependency. ये जो प्रॉब्लम है ये बेसिकली एक implementation प्रॉब्लम है प्रीवियस कॉन्सेप्ट्स की, जो हमने प्रीवियस कॉन्सेप्ट्स हमने पढ़े थे उसकी एक implementation है। सिंपल है, बहुत ईजी है, बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी, शॉर्ट वीडियो होगी एक। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि प्रॉब्लम है क्या। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, प्रॉब्लम का डिस्क्रिप्शन आपको गिवन है, मीडियम लेवल की प्रॉब्लम है। तो find whether it is possible to finish all task और not from given dependency. तो बेसिकली प्रॉब्लम क्या कहती है कि there are total of n task. So basically we are given with n task, हमें एन टास्क गिवन होंगे। You have to pick label from zero to n minus one, zero से एन माइनस वन तक, मतलब हमारे पास लेट्स से कि थ्री टास्क है, तो जो टास्क होंगे वो जीरो वन टू इस तरीके से लेबल्ड होंगे, ठीक है। तो ये हो गई बात। उसके बाद some task may have prerequisite, तो हमारे पास कुछ प्री रिक्विजिट होंगे, कुछ प्री कंडीशंस होंगी जिनको हमें ध्यान में रखना। For example you have to you for example to pick task zero you have to first pick task one which is express as a pair zero comma one, ठीक है। तो अगर लेट्स से कि हमारे पास एक पेयर है जीरो कॉमा वन, तो ये प्री रिक्विजिट है कि जीरो टास्क जो है ना उसको वन टास्क से पहले पहले ख़त्म करना ही करना है, ठीक है। तो जैसा कि हमने पिछली वीडियो पिछली प्रॉब्लम में बात करी थी कि if there is an edge between zero and one, तो हमारा इसका मतलब है कि जीरो जो टास्क है वो वन टास्क से पहले ख़त्म होना है। इस तरीके से ये जो प्रॉब्लम है वो भी इस तरीके से ही सॉल्व होने वाली है ना। पिछले प्रॉब्लम में तो हम प्रॉब्लम अलग थी, बट इस प्रॉब्लम में हमें क्या है, हमें बताना है कि क्या हम सारे टास्क को फिनिश कर सकते हैं या नहीं, ठीक है। उसके बाद the given total number of task and a list of prerequisite pair, it is is it possible to for you to finish all task और नॉट, ठीक है, हमें ये बताना है। अब एग्जांपल लेते हैं, उससे थोड़ा समझते हैं, क्लियर होगा। तो हमारे पास दो टास्क है, लेट से दो टास्क है जीरो कॉमा वन, क्योंकि जीरो से लेकर एन माइनस वन तक हमें टास्क नेम करना है, जीरो से लेकर एन माइनस वन, तो जीरो से लेकर वन तक हमारे पास दो टास्क हो गए। Now there is an prerequisite, ये सारे प्री रिक्विजिट अलग अलग एग्जाम्पल है, ठीक है। ये तीनों, ये चार जो है वो अलग अलग एग्जाम्पल है। तो सबसे हमारी जो प्री रिक्विजिट है पहले एग्जाम्पल की वो ये है कि zero task must be completed before one, मतलब हमारे पास दो टास्क हैं जीरो और वन, तो जीरो टास्क को आपको पहले कंप्लीट करना है वन से, ठीक है। तो आ, क्या हम कर सकते हैं? जी हाँ, पहले जीरो को करेंगे फिर वन को करेंगे, तो सारे टास्क को हम कंप्लीट कर लेंगे। नाउ दूसरा एग्जाम्पल है कि मेरे पास दो टास्क है जीरो वन, और इसमें प्रीरिक्विजिट है कि जीरो टास्क जो है उसको वन टास्क से पहले खत्म करना है। दूसरा प्रीरिक्विजिट है कि वन टास्क को जीरो टास्क से पहले खत्म करना है, ठीक है। अब अगर आप लेते हैं कि पहले मैं जीरो कर लूंगा फिर मैं वन कर लूंगा, तो ये वाली कंडीशन फॉल्स होती है क्योंकि वन टास्क को जीरो से पहले कंप्लीट होना है। अगर आप ये वाली कंडीशन ले लेते हैं कि वन टास्क पहले करूंगा फिर जीरो करूंगा, तो ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाती है क्योंकि जीरो टास्क को वन से पहले करना है। नाउ एज यू कैन सी कि it is not possible to complete the all the given task. ठीक है, अगर ये प्रीरिक्विजिट फॉलो करता हूँ तो पॉसिबल नहीं है कंप्लीट करना सारे टास्क को। चलिए दूसरा एग्जांपल और लेते हैं, इसमें तीन टास्क है, जीरो, वन और टू। तो प्रीरिक्विजिट है कि जीरो से टास्क जो है वो पहले खत्म होना चाहिए वन से, और वन टास्क जो है वो टू से पहले खत्म होना चाहिए। ठीक है, तो पहले मैं जीरो करूंगा, फिर मैं वन करूंगा, फिर मैं टू कर दूंगा, तो सारी प्रीरिक्विजिट मेरी कंप्लीट होगी। ठीक है, अगला एग्जाम्पल लेते हैं, सेम थ्री टास्क है, जीरो, वन और टू। तो जीरो टास्क को वन से पहले खत्म करना है, वन टास्क को टू से पहले खत्म करना है और टू टास्क को जीरो से पहले खत्म करना है। ठीक है, तो अगर मैं जीरो पहले करता हूँ, वन करता हूँ, फिर टू करता हूँ, तो ये मेरी कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, ये वाली प्रीरिक्विजिट फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि टू टास्क को जीरो से पहले कंप्लीट करना है। अगर मैं ये प्रीरिक्विजिट ले लेता हूँ तो मेरी ये प्रीरिक्विजिट जो है प्री वो खराब हो जाएगी। ठीक है, तो अब अगर आप इस चीज़ को देखें, इस चीज़ को ऑब्जर्व करें, तो बेसिकली इंट्यूशन क्या है हमारी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की, कि we have given a directed graph. हमारे पास जो है ना वो एक Directed Graph होगा और उस Directed Graph की मदद से हमें क्या करना है, we have to find a cycle. तो ये प्रॉब्लम जो है वो हमारी हो गई detect a cycle in a directed graph. तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक आ रहा होगा, उसको आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो अगर वो प्रॉब्लम आपको समझ में आ गई तो ये जो प्री रिक्विजिट दे रखी है इसके according we just have to make a graph. तो अगर हम इसी इस वाली प्री रिक्विजिट का देखें तो हमारे पास एक एज होगी जीरो से वन, एक एज होगी वन से टू, एक एज होगी टू से जीरो। ठीक है, तो ये हमारा ग्राफ बन गया और हम इसमें डिटेक्ट करेंगे साइकिल को, जो कि मैंने इस वीडियो में आपको अच्छी तरह से समझा रखा है। तो I will not waste time in this video, क्योंकि कोई पॉइंट नहीं बनता, क्योंकि इस वीडियो, इस वाले टॉपिक की वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो आप उसको जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो और एक जो अप्रोच है इसकी वो ये भी है, मैं एक सेकंड अप्रोच की हम बात करेंगे। तो ऐसा नहीं है कि आप इस वीडियो में आए तो ये टाइम वेस्ट हो गया आपका, हम और भी अप्रोच की बात करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिएगा पूरी अप्रोच को ढंग से समझने के लिए। तो आ, जो मैंने आपको पिछले कॉन्सेप्ट बताया था, कुछ पिछली वीडियोस में एक कॉन्सेप्ट के बारे में बताया था जिसको हम बोलते हैं topological sort. Topological sort. अब ये जो है आपका Directed Graph, इसको you can solve with a DFS और अ BFS. अगर आप BFS का यूज़ करेंगे ना, सो यू हैव टू, क्योंकि जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने यूज़ करा था dfs का, ठीक है, dfs का यूज़ करते हुए Directed Graph को आपको समझाया था। नाउ अगर आप BFS का यूज़ करेंगे सो इट इज़ बेसिकली हमारी जो है वो यही कॉन्सेप्ट बन रहा होगा topological sort वाला, क्योंकि topological sort में जो हम यूज़ करने वाले हैं वो भी BFS का यूज़ करते हैं, हम इसको करेंगे। तो जब हम BFS का यूज़ करते हुए topological sort को करते हैं तो क्या करते हैं हम, कौन सी अप्रोच को यूज़ करते हैं जो मैंने आपको बताया था, kahn's algorithm. तो अगर kahn's algorithm ने देखें तो उस ऊपर आई बटन में आपको लिंक आ रहा होगा, kahn's algorithm अच्छी तरह समझ लीजिए, क्योंकि मैं इसमें आपको एक जिस्ट देने वाला हूँ kahn's algorithm की, पूरे डिटेल में नहीं बताऊँगा, डिटेल में मैंने उस वीडियो में बहुत अच्छी तरह से आपको समझाया, ठीक है। तो kahn's algorithm का हम इसमें यूज करेंगे, कैसे करेंगे? kahn's algorithm क्या बोलती है? kahn's algorithm बोलती है कि I will find the topological sort of the graph, ठीक है। अगर किसी भी तरह से अगर ग्राफ में साइकिल है तो क्या मैं उसका topological sort फाइंड आउट कर पाऊँगा? अगर मैं इसी ग्राफ को चेकआउट करूँ तो अकॉर्डिंग टू topological sort zero और वन के बीच में एक एज है तो जीरो वन से पहले आना चाहिए, वन और टू के बीच में आ जाए तो वन टू से पहले आना चाहिए, टू और जीरो के बीच में आ जाए तो टू जीरो से पहले आना चाहिए, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। तो इसकी topological sort मैं कभी फाइंड आउट नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि topological sort हमेशा वर्क करती है डैग, यानी कि डायरेक्टेड ए साइक्लिक ग्राफ, उसमें साइकिल नहीं होने चाहिए। तो if I apply the topological sort in this particular problem, तो मुझे क्या होगा, जो मुझे topological sort मिलेगा ना वो हमेशा, वो हमेशा, अ, जितनी मेरे पास एजेस हैं, जो कि टोटल नंबर ऑफ एजेस हैं, टोटल नंबर ऑफ वर्टिसेस है एन, तो उनसे, अ, अ, जो है वो कम ही हमेशा मुझे मिलने वाला है। तो लेट्स से कि मैं kahn's algorithm का यूज करते हुए, अ, फाइंड आउट करता हूँ topological sort of this particular graph. तो ग्राफ में दोबारा ड्रॉ कर देता हूँ जीरो वन और वन टू और जीरो। तो kahn's algorithm क्या बोलती है, I will find, uh, um, all the vertices जिनकी इन डिग्री जीरो है और उनको मैं अपनी queue में पुश कर दूँगा। तो I will take a queue और मैं चेक करूँगा किसकी इन डिग्री जीरो है। जीरो की इन डिग्री क्या है, वन, वन की इन डिग्री क्या है, वन, टू की इन डिग्री क्या है, वन। तो इन तीनों की इन डिग्री वन है, तो queue में मेरा कुछ भी पुश नहीं होगा। सो I can say कि, अ, जो मेरे पास ये है, अ, topological sort में जो वर्टिसेस आई हैं वो आई हैं जीरो, बट topological sort में वर्टिसेस आनी कितनी चाहिए थी, three. So zero is less than three, so this graph contains a cycle. तो इसको एक और, अ, टाइप से मैं सम-, समझाता हूँ आपको। अ, लेट्स से कि मेरे पास एक वर्टेक्स है, अ, जीरो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री और ये वन, ठीक है। तो, अ, अगेन एक queue मैंने ले ली, उसमें जिस की इन डिग्री जीरो उसको मैं पुट कर दूँगा, ठीक है। तो this graphs contain a cycle. तो जीरो, ठीक है, जीरो की इन डिग्री, इसकी इन डिग्री है जीरो, इसकी इन डिग्री है वन, इसकी इन डिग्री है वन, इसकी इन डिग्री है वन। अब इसकी जीरो है, so what will I do, I will put it into my queue, ठीक है, put it into my queue. Now अब मैं फ्रंट ऑफ द queue को लूँगा और उसकी एडजेसेंट जो भी वर्टिसेस हैं उनकी इन डिग्री को मैं क्या कर दूँगा, जीरो, उनकी इन डिग्री को बेसिकली माइनस वन कर दूँगा। और हाँ, इसकी जो इन डिग्री है वन की, वो वन नहीं है, वो टू है, क्योंकि वो जीरो से भी आ रहा है और थ्री से भी आ रहा है, ठीक है। तो इसकी इन डिग्री टू है। तो, आ, I will, uh, take the adjacent, zero की एडजेसेंट कौन सी है, वन, तो मैं इसकी इन डिग्री को माइनस वन कर कर वन कर दूँगा। तो अभी ये किसी की इन डिग्री जीरो है नहीं, तो queue में मेरा कौन सा, अ, वर्टेक्स आएगी, कुछ भी नहीं, ठीक है, कोई सी भी वर्टेक्स नहीं आएगी। एंड, uh, मैं ये प्रोसेसिंग कब तक करता हूँ, जब तक मेरी queue एम्प्टी नहीं है। तो queue मेरी एम्प्टी हो चुकी है क्योंकि कोई भी वर्टेक्स नहीं है, तो I can say कि this graph contains a cycle, because इसमें जो मेरी topological sort में वर्टेक्स आई है वो सिर्फ जीरो आई है जिसकी काउंट होगी वन, और मेरी topological sort में जो वर्टेक्स आनी चाहिए वो आनी चाहिए थी फोर, तो one is less than four, that means it contains cycle. और आप बता भी सकते हैं कि साइकिल में कितनी नोड्स हैं, तो फोर माइनस वन कर कर आप ये भी बता सकते हैं कि कितनी नोड्स साइकिल में है। ठीक है, तो let's move on to the solution. एक बार मैं इसका सॉल्यूशन दिखा देता हूँ ताकि आपको और क्लियर हो जाए। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सेम वही होगी, big O of V plus E to find the topological sort, और space complexity big O of V plus E होगी to store the vertex in the queue in worst case. ठीक है, तो let's move to the code, और कोड देख लेते हैं इसका ताकि आपको और अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। तो इसका कोड कुछ इस तरीके से कि एन फोर वर्टेक्स मैंने लेनी है और उसके बाद एक adjacency matrix, adjacency list बनाई मैंने, जीरो से लेकर एन तक सब में फिल कर दिया और कुछ डायरेक्टेड एज डाल दी है वन से जीरो, टू से वन और थ्री से टू। ठीक है, तो उसके बाद मैंने ये फंक्शन को कॉल कराया इज पॉसिबल और नॉट। उसके बाद kahn algorithm मैंने इसमें अप्लाई कर दिया सिंपली। kahn algorithm क्या बोलती है कि first take an in degree array जिसको मैंने जीरो से इनिशियलाइज कर दिया, queue एक डेटा स्ट्रक्चर ले लो और उसके बाद सारी वर्टेक्स पर जाओ, उनके एडसेंस में देखो किसी सबकी इन डिग्री को प्लस प्लस कर दो, मतलब बेसिकली हम इन डिग्री काउंट कर रहे हैं सब हर वर्टेक्स की। उसके बाद हम देखते हैं कि कौन कौन से वर्टेक्स हैं जिनकी इन डिग्री जो है वो जीरो है, उन सबको queue के अंदर पुश कर दो। फिर हम अपना सिंपली BFS लगाते हैं। अगर queue एम्प्टी है दैट मीन्स कोई भी किसी की भी इन डिग्री जीरो नहीं है, जो हमारा केस था जीरो वन टू वाला, किसी की भी इन डिग्री जीरो नहीं है, so just return false, that means it is not possible to solve all the basically all the task, क्योंकि इसमें एक साइकिल है। उसके बाद मैं काउंट जीरो कर दूंगा, फिर मैं जब तक queue मेरी एम्प्टी नहीं है फ्रंट पुश करूंगा, और जब मेरा एक नोड बच्चों मिलता है तो काउंट प्लस प्लस कर दूंगा, मतलब this front is basically will be included in the topological sort. उसके बाद मैं उसके एडसेंट नोड्स पर जाऊंगा, फ्रंट जो भी मेरे को मिला है उन सबकी इन डिग्री माइनस माइनस करूंगा, किसी की इन डिग्री अगर जीरो होती है तो उसको मैं queue में डाल दूंगा, और अगर नहीं होती है तो मैं queue से, जब तक मेरी queue एम्प्टी नहीं है, जब जैसे ही मेरी queue एम्प्टी होगी मैं बाहर आ जाऊंगा। उसके बाद मैं चेक करूंगा अगर मेरा काउंट जो है वो ओरिजिनल वर्टेक्स के बराबर है, that means I will say कि सारे टास्क को मैं कंप्लीट कर सकता हूँ, the answer will be true. और अगर ये कंडीशन फॉल्स जाती है तो आंसर विल बी फॉल्स। ठीक है, तो ये काउंट हमेशा तभी कम होगा जब मेरी जो directed graph है, जो मेरा ग्राफ बना है उसमें एक साइकिल है। ठीक है, तो that was the solution for this particular problem. काफ़ी सिंपल, काफ़ी छोटी सी प्रॉब्लम थी, कुछ ज़्यादा इशू नहीं था, बस implementation का प्रॉब्लम था, आपको समझना था कि इसमें कौन सी अप्रोच को हम लगा सकते हैं। जो मैंने आपको इंट्यूशन बता दिया कि यू कैन सी कि इनमें एक डिपेंडेंसी बन रही है जो एक साइकिल हमें बेसिकली Detect करनी है एक साइकिल। ठीक है, तो अ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट में मुझे बताइए। अगर आपको इसमें कोई दिक्कत आई हो मैं उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए आ गए तो उसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ, आपको कुछ सिखाता रहता हूँ। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक गुड।